नमस्कार साथियों, मैं कुणाल आप सभी का Sanskriti PCS यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। अब तक पिछली वीडियो में हम लोगों ने 2021 तक के प्रश्न पत्र को डिस्कस कर लिया था, देख लिए थे इतिहास तथा कला और संस्कृति से कैसे प्रश्न पूछे गए हैं। आज हम लोग बात करते हैं कि वर्ष 2020 की जो परीक्षा हुई थी UPPCS की, वहाँ पर इतिहास तथा कला और संस्कृति से कैसे प्रश्न आए थे और किस प्रकार से उनको हम लोग सरलता से हल कर सकते हैं। नॉलेज का यूज़ करना है या फिर क्वेश्चन के अंदर से ही आंसर निकल जाएगा या फिर फैक्ट है तो क्या करना है, हर एक बात हम लोग बढ़िया से करते हैं। देखते हैं कि पहला प्रश्न हमारा क्या कह रहा है इस प्रश्न पत्र का। तो देखिए प्रश्न यहाँ पर पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किस भारतीय पुरातत्ववेत्ता ने पहली बार भीमबेटका गुफा को देखा और उसके शैल चित्रों के प्रागैतिहासिक महत्व को खोजा। ये इससे आपने यहाँ पर पूछ लिया, मतलब सीधे सीधा पूछ रहा है कि किसके द्वारा डिस्कवरी की गई थी, आपको उसका नाम बताना है। Which of the following Indian archaeologists first visited Bhimbetka caves and discovered prehistoric significance of its rock paintings? Simple है, कोई समस्या नहीं। लेकिन यह जो क्वेश्चन है एक्चुअल में फैक्ट की बात कर रहा है। अगर आपको व्यक्ति का नाम याद है तो ठीक है, यदि आपको नहीं नाम याद तो फिर उस स्थिति में तो मामला गड़बड़ है। जैसे कि हड़प्पा सभ्यता के अंदर जो थे खोजकर्ता, उन लोग के बारे में हमें पता है। जैसे कि शुरुआत खोज जो थी वह शुरुआती खोज की गई थी कर्नल अलेक्जेंडर कनिंघम के द्वारा। लेकिन जो मेन क्रेडिट जाता है वह जाता है बिल्कुल आर डी बनर्जी और दयाराम साहनी को। ठीक है, यही होता है। और ये ऐसे नाम है कि हम लोग को ना बहुत अच्छे से रटे हुए हैं, हम लोग का फिक्स है। हम अगर नींद में भी होंगे ना और नींद में भी हड़प्पा सभ्यता की कोई बात हमसे पूछ लेता है, याद रहता है हमें कि हाँ ये ये लोग थे, इनके द्वारा काम किया गया था मेनली। क्लियर है। अब भीमबेटका का काम किसने किया था ये समझते हैं। तो देखिए फैक्ट है, सबको बताता हूँ, आंसर जो है वह इसका रहेगा सी, वी एस वाकणकर साहब जो थे इनके द्वारा ही हर एक चीज़ की गई थी, इन्होंने ही देखा था, उसके महत्व को खोजा था, जिसके बाद हमारे इतिहास की किताबों में इनका नाम अमर हो गया। अब जब जब भीमबेटका की बात होगी तब तक ये बात ध्यान रखिएगा कि जो वी एस वाकणकर साहब हैं इनका नाम आएगा और आप लोग को यहीं अडिग रहना है, इन्हीं को ही मार्क करके आना है। जिन्होंने कहीं पढ़ा होगा रेयरली उनको चीज़ें सॉर्ट आउट हो गई होंगी, बहुत ईजिली आंसर कर दिया होगा उन्होंने। बट ये सभी चीज़ थोड़ा ज़रूरी है, जब कभी भी आप केव्स की बात कर रहे हैं या किसी भी कोई भी साइट की बात कर रहे हैं तो एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा कि डिस्कवरी किसके द्वारा की गई थी, कौन पहुंचा, किसने खोज की, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि मतलब हर एग्जाम में पूछा जाए, लेकिन जब रेयरली पूछा जाएगा तो आप लोग आंसर देने में सक्षम होंगे और बता पाएंगे कि ठीक है चीज़ें कैसी कैसी रही थी, किसके द्वारा की गई थी, और आप अंक भी ले लेंगे यहाँ पर। ठीक है, यहाँ तक कोई समस्या नहीं किसी को। तो देखिए एक छोटा सा एक्सप्लेनेशन इससे जुड़ा हुआ, ट्रेन में घूम रहे थे, उस दौरान इन्होंने देख लिया, इनकी नज़र पड़ गई थी। इनका पूरा नाम है डॉक्टर विष्णु वाकणकर। पहली बार इन्होंने उन्नीस सौ सत्तावन से अट्ठावन में भीमबेटका गुफाओं का दौरा किया था, चीज़ों को जाना समझा, खोज की और फिर बाद में अब हम सभी के सामने है भीमबेटका की गुफाएं और हम लोग बहुत अच्छे से पढ़ते हैं इन सभी चीज़ों को।
चलिए दूसरा प्रश्न देखते हैं क्या कह रहा है। मिलान करने के लिए बोल रहा है। अब जस्ट अभी मैंने आप लोगों से बात की थी हड़प्पा सभ्यता के बारे में और उन्होंने कह दिया कि दो सूची इसलिए हम आपको दे रहे हैं। अभी आपने बिल्कुल नाम लिया तो नाम लेने की वजह से हम आपको हड़प्पा सभ्यता से ही दो सूची दे रहे हैं। आपको बताना है अब कि कौन सी जगह जो है वह आज के वर्तमान किस राज्य में हुआ करती थी। सही आंसर बताएंगे तो उस स्थिति में आपको अंक मिल जाएंगे, गलत आंसर बताएंगे तो उस स्थिति में फिर आपको नेगेटिव मार्किंग का सामना करना पड़ेगा। हाँ, आप दोनों ही चीज़ों से बच सकते हैं यदि आप लोग प्रश्न छोड़ दें तो, यह भी विकल्प रहता है, लेकिन छोड़ना नहीं है। मिलान वाले प्रश्न आसान होते हैं। फिर हड़प्पा सभ्यता तो बहुत ज़्यादा आसान है, इतनी ज़्यादा आसान है कि अगर हम लोगों ने कभी भी हिस्ट्री पढ़ी होगी सबसे ज़्यादा हड़प्पा सभ्यता पढ़ी होगी, क्योंकि जब हम पढ़ने बैठते हैं तो हम क्या करते हैं कि एंशिएंट हिस्ट्री लेते हैं, और एंशिएंट हिस्ट्री जब शुरू होती है तो इंटरेस्ट हमें बहुत आता है हड़प्पा सभ्यता में, बहुत ही बेसिक हो गया, बहुत ईजी हो गया। शुरुआत से स्कूल टाइम से हम लोगों ने इतना पढ़ लिया हड़प्पा सभ्यता को कि हर एक चीज़ हम लोग को अच्छे से पता भी चल गई है। लेकिन अब इस प्रश्न का क्या करना है, हड़प्पा पुरास्थल और आज के किस राज्य संघ क्षेत्र में है, यह बताइए आप अब। ठीक है, तो चार जो जगह हमारे पास में कौन कौन सी हैं, बालू, मांडा, पाडरी और हुलास। राज्य दे दिए हैं उत्तर प्रदेश, जम्मू कश्मीर, हरियाणा और गुजरात। किसको कहाँ मिलाना है चलिए देखते हैं। सबसे पहली बात करते हैं हम लोग बालू की। सुना सुना नाम लग रहा है कि नहीं लग रहा है? चलो मांडा की बात कर लें। मांडा कहाँ पर है? बहुत अच्छा नाम है, बार बार आता है, उत्तरी सीमा बनाता था हड़प्पा सभ्यता की। कहाँ रहेगा उत्तरी सीमा? तो जम्मू कश्मीर, यानी कि बी के सामने हमें दो ही रखना है, यही हमारा आंसर है। ठीक है, अब कई बार ऐसा होता है कि जो ऑप्शंस होते हैं हमें बहुत एक बार में ही क्लिक कर जाते हैं, बहुत बार होते हैं कि एक बार में क्लिक नहीं करते। जैसे कि बी के लिए दो, इसने दो जगह दे दिया है। अब इस स्थिति में हम लोग देख रहे हैं कि बी और सी हमारा आंसर किसी कीमत पर नहीं होगा। हम लोग फिफ्टी फिफ्टी तो पहुंच गए इतने आराम से, है ना, फिफ्टी परसेंट तक तो हम लोग का पहुंच गया। अब कोई एक हमारा सही आंसर है, या तो ऊपर वाला होगा या नीचे वाला होगा। ठीक है, अब उस स्थिति में क्या करना है देखते हैं आगे क्या हो सकता है। ठीक, अब इस दौरान अगर हम लोग ऑप्शन देखें तो हमें एक खास चीज़ और देखने को मिल रही है। देखो ए के लिए दोनों ही जगह पर तीन भी दे रहा है। जब हम लोग यहाँ पर श्योर हो गए हैं कि हमारा आंसर ये है तो हमें पता लग गया कि ए के लिए तो तीन ही होगा, कुछ नहीं करना है। चलिए जी, अब ए के सामने हम यहीं पर ही तीन लिख देते हैं ऑप्शंस के अकॉर्डिंग। ज़रूरी नहीं है कि हर बार हम ही लड़ें, बहुत बार जब ऑप्शन हमारी मदद कर रहे हैं तो हमें मदद ले लेनी चाहिए। अब हमारे दो क्लियर हो गए, हमें पता लग गया कि हरियाणा के अंदर है बालू, जम्मू कश्मीर के अंदर है मांडा, लेकिन पाडरी और हुलास का क्या करना है, यह भी हम लोग के लिए एक विषय। तो देखिए उत्तर प्रदेश आप लोग पढ़ रहे हैं और उत्तर प्रदेश में ही है हुलास, यानी कि डी के लिए जो हमारा आंसर रहेगा या विकल्प रहेगा वह एक रहेगा। अब हम लोग देखते हैं कि अगर कहीं पर डी के सामने एक लिखा दे रहा है तो वही हमारा आंसर है और उसी के साथ हम लोग जाएंगे। ठीक है, तो इस प्रकार हम लोग का आंसर क्या हो गया, डी हो गया, और सी यानी कि पाडरी जो है यह गुजरात के अंदर है।
ऑप्शंस की भी मदद लेते रहिए, अपने ज्ञान का भी उपयोग कीजिए, थोड़ा सा सरल भी हो जाएगा और आप लोग सही आंसर भी निकाल पाएंगे। कई बार ऐसा होता है कि हम लोग एग्जाम दे लेते हैं, ऑप्शंस पे ध्यान नहीं देते, जल्दी जल्दी में मार देते हैं, तो उससे क्या होता है कि बाद में सोचते हैं कि अरे यार पता तो था, जल्दी जल्दी में गलत कर दिया। तो ये वाला काम भी आप लोगों ने नहीं करना है, इस तरफ भी विशेष ध्यान देना है। सही आंसर आप लोग का डी, ठीक आप लोग के सामने। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर एक बार सूची आ गई है और कह रहे हैं कि दोनों सूचियों को मिलाइए और हमें बताइए कि सही आंसर क्या है। इसने ये नहीं बताया कि सूची एक में क्या है और सूची दो में क्या है, कह रहा है कि खुद समझ लो, हमें समझ में नहीं आ रहा था इसलिए हम आप लोग को ना क्लियर नहीं कर पाए, क्लासिफिकेशन नहीं कर पाए प्रॉपर, खुद समझ लीजिएगा जैसा आपको ठीक लगता है। कह रहा है एक तरफ से सिंधु घाटी सभ्यता यानी कि इंडस वैली सिविलाइजेशन, उत्तर वैदिक काल लेटर वैदिक सोसाइटी, ऋग्वैदिक समाज है ऋग्वैदिक सोसाइटी और मध्यकाल मेडिएवल पीरियड की बात कर रहा है। कह रहा है चार ऑप्शन आपको जो मिलाने हैं उसमें है चारगाह यानी कि पेस्टोरल, जमींदारी, लैंडलॉर्डिज्म, कृषक एग्रीकल्चर, नगरीय अर्बन। अब अगर हम लोग इनको समझें प्रश्नों को तो पता लगता है कि यह पूछ रहा है कि किस काल में कैसी व्यवस्था थी, आपने यह बताया। जैसे कि जब जब हम लोग सिंधु घाटी की सभ्यता पढ़ते हैं तो क्या बोलते हैं, सिंधु घाटी की सभ्यता कैसी सभ्यता थी? एग्जैक्टली ये है एक शहरी सभ्यता थी। कहाँ है शहरी और नगरीय? ये रहा फोर, पहले से निकल जा रहा है तो अच्छी बात है, वरना फिर आगे भी लड़ाई लड़ी जाएगी। देखो दो ऑप्शन एलिमिनेट कर दिए हम लोगों ने इसके साथ ही, यहाँ भी सी और बी आंसर नहीं होगा। क्या होगा, अगर हम लोग बी पता लगा लेते हैं तो हम लोग को आंसर मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ दो दे रखा है, यहाँ तीन दे रखा है। वहीं अगर हम डी भी पता लगा लेते हैं तो भी हो जाएगा, सी भी पता लगा लेते तो भी हो जाएगा। मतलब कोई एक ऑप्शन अब हम लोग को और छेड़ना पड़ेगा, हम लोग का आंसर तुरंत आएगा। किसको छेड़ना चाहोगे, उत्तर वैदिक काल, ऋग्वैदिक काल या मध्यकाल? हम कुछ भी छेड़ सकते हैं। जैसे कि ऋग्वैदिक काल की अगर हम लोग बात करें तो कृषक समाज हुआ करता था। इसमें कृषक समाज क्यों था? क्योंकि लोहे की खोज अब हो गई थी, हम लोगों ने लोहा डिस्कवर कर लिया था और लोहा डिस्कवर होने के बाद ही हम लोगों ने फिर जमीन के जो सीना है उसको चीरना शुरू कर दिया था और उसके अंदर से फसल निकालनी शुरू कर दी थी। यही तो था। लेकिन हम लोग ऋग्वैदिक में कैसे थे? गाय का महत्व था, पशुपालन अधिक होता था, तो इसलिए जो समाज था वह चरगाह समाज हुआ करता था। अब इस हिसाब में हमें पता लग जाता है कि अगर हम उत्तर वैदिक काल के साथ जा रहे हैं तो उस स्थिति में हमें बन जाना है कृषक, और वहीं हम ऋग्वैदिक काल में रहेंगे तो हमें बन जाना है यहाँ पर चरगाह। वहीं बचा कुछ हमारे पास में लास्ट ऑप्शन है, वह हो जाएगा हमारे लिए लैंडलॉर्डिज्म वाला। सीधा सीधा आ गया, कोई खास दूसरा नहीं पड़ा। चार तीन एक दो हम लोग का आंसर है, यदि मिला लेते हैं तो हम लोग को पता लग जाएगा कि आंसर कहाँ है। क्या बनता है, D is the right answer. Simple है फॉर्मूला, ठीक है। तो बहुत अधिक चीज़ें जानने समझने की नहीं थी, बहुत बेसिक सा था। हम लोग जिस प्रकार समाज पढ़ते हैं, व्यवस्था पढ़ते हैं, आर्थिक स्थिति पढ़ते हैं, वहीं से आंसर आ गया था इसका। फिर एक और बार मिलान आ गया जी। अब की बार मिलान कुछ अलग है। कह रहे हैं कि आओ थोड़ी सी बात कर लेते हैं सोलह महाजनपदों की, लेकिन बात सोलह महाजनपदों तक सीमित नहीं रखनी है। क्या करना है यह बताओ कि किस महाजनपद की कौन सी राजधानी थी।
बड़ा गड़बड़ है। अब 16 महाजनपद और 16 के 16 की राजधानी याद करनी है, पॉसिबल है? बिल्कुल पॉसिबल है, सब लोग याद रखते हैं। पॉसिबल नहीं भी है तो भी याद करो। एटलीस्ट आठ जो मेन मेन थे उनको तो याद करो। जैसे कि हम लोग देखते हैं मत्स्य, कुरु, शूरसेन, अश्मक, ये बड़े बड़े थे और महत्वपूर्ण थे। इसके अलावा और भी हैं, तो इस प्रकार से हम लोग को याद करनी पड़ेगी चीज़ें, क्योंकि पूछी जा सकती हैं। और वहीं हम लोग जिस प्रकार से मिलान वाले में ऑप्शन से भी तो मदद ले रहे हैं ना, ऑप्शन भी हम लोग की हेल्प कर ही रहा है, तो क्या दिक्कत है। जैसे कि हम लोग सबसे पहले बात करते हैं मत्स्य की। अब मत्स्य महाजनपद की राजधानी क्या हो सकती है? मथुरा, पोतन, विराटनगर या इंद्रप्रस्थ। अगर ज्ञान के आधार पर देखा जाए तो आप लोग इजीली निकाल पाएंगे, यदि ज्ञान नहीं है, पढ़ा नहीं है तो देखो उलझोगे। मत्स्य की राजधानी विराटनगर थी, इसलिए हम लोग का जो पहला रहेगा वह रहेगा तीन। फैक्ट क्वेश्चन है तो फैक्ट वाले में कुछ नहीं कर सकते, चीज़ें याद रखनी पड़ेंगी, एग्जाम को हैंडल करना पड़ेगा, तो ठीक है। कुरु के लिए हम लोग जाएंगे इंद्रप्रस्थ के साथ में, यानी कि फोर्थ हो जाएगा। यदि तीन चार मिल पा रहा तो ठीक है, वरना ये बात ध्यान रखना कि मथुरा जो है, मथुरा रहेगा शूरसेन के साथ में और अश्मक जाएगा पोतन के साथ में, ठीक है। तो यानी कि इस स्थिति में बन जाएगा हमारे तीन चार एक और दो, जहां पर आपको दिख रहा है वहीं लगा दो, काम खत्म हो गया। तीन चार एक और दो, सी हो गया। इस हिसाब से हम लोग का यहाँ पर आंसर। ज़रूरी है कि महाजनपदों को याद रखा जाए और इतिहास में महत्वपूर्ण है ही है, ये तो हम लोग हर जगह देखते हैं। और सोलह महाजनपद याद करना कोई बहुत बड़ा काम नहीं है। जब आप लोग पूरा एंशिएंट history पढ़ ले रहे हैं, मेडिवल history पढ़ ले रहे हैं, मॉडर्न history पढ़ ले रहे हैं, सोलह महाजनपदों को छोड़ देंगे? नहीं छोड़ना है, याद करो धीरे धीरे हो जाएगा सब कुछ बहुत ईजिली याद। वरना साथ साथ में आप लोग हमारे इसी चैनल पे history की वीडियो दे रखी है, हर एक चीज़ महाजनपद काल जाइए, देखिए, समझिए, हर एक चीज़ मैंने वहाँ बता रखी है, तो आपको वहाँ से भी बहुत कुछ सीखने आने को मिलेगा। अगर आप लोग रिवाइज करना चाहते हैं क्लासेस की तो भी आप हमारी history वाले प्लेलिस्ट में चले जाइए, हर एक चीज़ वहाँ पे क्लियर कर रखी है। वहीं इसके साथ साथ आप लोग एक और काम कर सकते हैं, आर्ट एंड कल्चर भी पढ़ना है तो उसके लिए भी आप लोग प्लेलिस्ट में चले जाइए, चीज़ें आपको बहुत अधिक क्लियर भी हो जाएंगी। चलिए इसके बाद देखते हैं कि अब हमारा अगला प्रश्न क्या कह रहा है। तो देखिए हमारे अगले प्रश्न में सीधे सीधे हमसे इतना पूछा है कि निम्नलिखित में से किस वंश के शासकों को पुराणों में श्री पर्वतीय कहा गया है। The ruler of which of the following dynasty have been called as Shri Parvatiya in Puranas. Fact है, यदि पता है तो ठीक, वरना बेवजह नहीं उलझना, क्योंकि हम कुछ नहीं कर सकते। इसका आंसर इक्ष्वाकु है। ये एक उपाधि थी, हम देखते हैं ना अलग अलग जगह पे अलग अलग शासक जो थे उपाधि धारण करते थे, चाहे कोई महाराज अधिराज बन रहा था, चाहे कोई विक्रमादित्य, तो ठीक उसी प्रकार की ही एक यह भी उपाधि थी। तो इक्ष्वाकु के शासक जो हुआ करते थे वो श्री पर्वतीय कहा दिया करता था उस समय पुराणों के अंदर, ठीक है। तो बीस का आंसर हो जाएगा। इससे जुड़ी हुई चीज़ें यहीं पर ही आ जाएगी सारी। चलिए आगे देखते हैं क्या कह रहे हैं हमारे लिए अगला प्रश्न। कह रहा है कि मौर्य काल में एग्रोनोमोई अधिकारी निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से संबंधित था। The official agronomoi during Mauryan age was related with which of the following field.
चार है हमारे पास में, कह रहे हैं कि माप और तोल, वेट एंड मेजरमेंट, प्रशासन प्रबंध, एडमिनिस्ट्रेटिव मैनेजमेंट, मार्ग निर्माण, कंस्ट्रक्शन ऑफ रोड, राजस्व प्रबंधन, रिवेन्यू मैनेजमेंट। चार है हमारे पास में। फैक्ट है फिर एक बार, तो क्या कर सकते हैं, कंसेप्ट नहीं लगेगा, चीज़ समझ में नहीं आएगी। तो इसका सही आंसर जो है वह सी था। यह एक जिला अधिकारी हुआ करता था और जिले में इसके पास जो मुख्य दायित्व थे वह मार्ग वगैरह का हुआ करता था। ठीक है कि सड़क वगैरह वो देखना है, चीज़ों की व्यवस्था करनी है, साफ सफाई वगैरह जो है मार्ग के ऊपर वो उन सभी का ध्यान रखना है। तो इस प्रकार के अनेक जिम्मेदारियाँ जो थी इसके पास में आई हुई थी सड़कों के लिए, मार्ग के लिए। तो सी हम लोग का आंसर इस प्रकार से हो जा रहा है। ठीक है, आगे देखते हैं क्या कह रहा है। सातवां प्रश्न है, कह रहा है कि ए और आर है, बताइए कि कथन के साथ साथ कारण जुड़ रहा है और कारण सही व्याख्या कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा है। ठीक है, तो पहले में कहा गया है we have much more information about Cholas than their predecessor. हमें चोलों के विषय में उनके पूर्ववर्ती राज्य की अपेक्षा अधिक जानकारी है। यह है पहली बात तो पूछा गया कि सही है या नहीं है, आपको पहले यहाँ पर यही बताना होगा। उसके बाद आपको देखना है कारण क्या कह रहा है। कारण कह रहा है the Chola rulers adopted the practice of having inscription written on the walls of temples giving a historical narrative of the victories. Chola शासकों ने मंदिरों की दीवारों पर अभिलेख उत्कीर्ण करने का चलन प्रारंभ किया जिनमें उनकी विजय के ऐतिहासिक विवरण दिए जाते थे। तो देखिए यह स्थिति आपको पता होनी चाहिए कि हमें अगर जानकारी मिलेगी तो किसी ना किसी सोर्स के माध्यम से मिलेगी, चीज़ें कहीं ना कहीं अच्छे से लिखी जाएंगी, क्योंकि जब सोर्सेज जितने ज़्यादा अधिक होंगे हमारे पास जानकारी उतनी ज़्यादा अधिक होगी, सोर्सेज जितने कम होंगे हमारे पास जानकारी उतनी अधिक कम होगी। इसी वजह से हम लोग देखते हैं कि हमारे पास में हड़प्पा सभ्यता की जो जानकारियां हैं मुख्य रूप से पुरातात्विक अवशेषों के आधार पर हैं, क्योंकि हमारे पास कोई भी लिटरेचर उसका मौजूद नहीं है, कोई भी साहित्य नहीं है हमारे पास में। ठीक है, वहीं इसके अलावा हम लोग देखते हैं कि इससे पहले की स्थिति तो ऐसी ही थी कि मतलब यहाँ थोड़े बहुत चिन्ह वगैरह मिल गए हैं, कुछ कुछ समझ में आता है, इससे पहले तो वो भी समझ में नहीं आता था। चीज़ें समझ में ठीक से आती है हम लोग को ऋग्वैदिक काल से, पर ठीक से आने के बाद में पूछा है कि चोलों से पहले की हमें कम जानकारियाँ थी या नहीं थी, आपको यह भी बताना है। और चोलों ने पिछले तुलना में अधिक जानकारी प्रोवाइड की, यह सही है या नहीं? तो देखिए यह बिल्कुल सही है। अब यह सही कैसे होगा? यह सही होगा आपने कुछ काम किया होगा। तो इनकी स्थिति यही थी कि ना अलग अलग जगह अभिलेख बहुत लिखवाया करते थे ये लोग, और अलग अलग जगह पर जो ये अभिलेख लिखवाया करते थे तो वही बन गए इनकी सोर्सेज, जिसकी वजह से हमें अधिक जानकारियाँ मिलने लगी। तो इस प्रकार हम लोग कह सकते हैं कि कथन सही है, कारण भी सही है, और कारण जो है वह कथन की सही व्याख्या कर रहा है। ये प्रकार जो है विकल्प का अगर हम देखें तो कहाँ मिल रहा है, both A and R are true, बिल्कुल ठीक है, हम दोनों को सही मान रहे हैं, and R is the correct explanation of A. हम यही बात चाहते हैं कि सही व्याख्या भी करें और दोनों सही भी हो, तो ए हम लोग का आंसर भी हो जाएगा। ठीक है, तो सभी चीज़ें हम लोग के सामने हैं। बहुत सारी भाषाओं का उन्होंने प्रयोग किया, अलग अलग, तमिल, संस्कृत, तेलुगु, कन्नड़, सबका प्रयोग करते हुए चीज़ें संभाला करते थे। अलग अलग जगह उन्होंने अभिलेख लिखवाए। मंदिरों की दीवारों पर हमें देखने को मिलता है कि इस काल की अनेक बातें लिखी हुई हैं, जिस वजह से हम इस काल को अच्छे से समझ भी पाते हैं। ये हम लोग का आंसर। ठीक है, इसके साथ साथ अगला प्रश्न देखते हैं आठवां, तो इसी प्रकार का ये बस इतना पूछ रहा है कि व्याख्या व्याख्या वाली बात दूर है, ठीक है, यह बता देना कि दोनों सही है या नहीं है, कोई एक गलत है कोई दूसरा गलत है वगैरह वगैरह आप बता सकते हैं इसमें, ठीक है। तो क्या बताना है कि मुल्तान के सूर्य मंदिर का उल्लेख ह्वेनसांग, अबू ज़ैद, अल मसूदी और अल बरूनी ने किया है, ठीक है। अब इन सब के बारे में पता होना चाहिए कि इन्होंने उल्लेख किया है या नहीं किया है मुल्तान के सूर्य मंदिर का। वहीं साथ साथ यह भी कह रहा है कि संबापुर यात्रोत्सव सूर्य पूजा से संबंधित है। अब हमें ये भी पता होना चाहिए कि जो ये संबपुर यात्रोत्सव है यह क्या है और कहाँ पर है, ठीक है। The sun temple of Multan is mentioned by Hiuen Tsang, Abu Zaid, Al Masudi and Al Biruni. The pilgrimage of Sambapur was associated with sun worship. अब देखिए यह मामला जो है कंसेप्ट समझना पड़ेगा, चीज़ें समझनी पड़ेगी, याद होगा, आएगी बात तो, अदरवाइज देखो इतना ज़्यादा कॉम्प्लिकेट कर दिया इस प्रश्न को ना कि बच के निकलना थोड़ा सा अधिक बेहतर रहेगा। इस प्रकार के प्रश्नों में हर एक प्रश्न हल करने के लिए नहीं होगा। यदि चीज़ें बिल्कुल आपको क्लियर हो तो ठीक है, वरना कुछ ऊपर नीचे कर जाओगे तो मामला अधिक गड़बड़ हो सकता है। लेकिन यहाँ की स्थिति यही है कि दोनों के दोनों विकल्प सही हैं, एक और दो दोनों सही हैं, both one and two are correct, ठीक है। तो सी हम लोग का आंसर रहेगा। वही चीज़ हम लोगों ने यहाँ पर भी एक्सप्लेन में दी हुई है। आगे बढ़ते हैं, नौवां प्रश्न हम लोग का कह रहा है कि चार आपके पास में विकल्प हैं, आपको इतना बताना है कि कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है। जल्दबाजी नहीं करनी है, प्रश्न को भी आराम से पढ़ना है। Which of the following is not correctly match, आपको इस पर ध्यान देना है। अब चार आपको लोग दिए गए हैं और चार से संबंधित स्थान दिए गए हैं। दरअसल ये है क्या, पहले बता देता हूँ, ये पूछ रहा है कि कहाँ कहाँ पर किसकी दरगाह है और किसकी दरगाह नहीं है। ये कह रहा है कि शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह अजमेर में है, बिल्कुल है, सबको पता है, गाने भी इतने बने हुए हैं, सबको याद है कि हाँ अजमेर शरीफ किसको कहा जाता है, अजमेर शरीफ का क्या मतलब है और दरगाह वह किसकी है, सबको पता है, शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की। दूसरा है शेख बुरहानुद्दीन गरीब, दौलताबाद में है इनकी दरगाह या नहीं? बिल्कुल जी यहीं पर ही है। शेख मोहम्मद हुसैनी की दरगाह कहाँ पर है? गुलबर्गा में है या नहीं है? बिल्कुल है। ऐसा इतना ईजिली क्यों बोल पा रहे हैं? क्योंकि चौथा ऑप्शन इन्होंने बहुत अधिक आसान कर दिया है। चौथा ऑप्शन इन्होंने इतना आसान कर दिया, कह रहे हैं कि शेख निजामुद्दीन औलिया की दरगाह कहाँ पर है। क्या कह रहे हो सर, ऑप्शन नहीं दिख रहा? तो कोई बात नहीं ना, ऑप्शन देख के क्या करोगे। सबको पता है कि शेख निजामुद्दीन औलिया की दरगाह कहाँ है, इनके नाम पर एक प्रॉपर स्थान है, इनके नाम पर एक प्रॉपर रेलवे स्टेशन है, और जो रेलवे स्टेशन है, रेलवे स्टेशन के साथ में ही तो दरगाह है। कहाँ पे? दिल्ली में है निजामुद्दीन, इनके नाम से तो पड़ा है निजामुद्दीन रेलवे स्टेशन, और उसके बगल में दरगाह भी बनी हुई है। क्यों परेशान होना था, बहुत सिंपल दिया हुआ है, लेकिन ज़रूरी है कि आप चीज़ों को पढ़ें। कह रहा है कि निजामुद्दीन औलिया की दरगाह मुल्तान में है, बिल्कुल भी नहीं है, डी ही हम लोग का सही आंसर है क्योंकि दिल्ली में है दरगाह। बहुत ईजी था, तो कहता हूँ कि प्रॉपर पढ़ो, जल्दबाजी नहीं करो। मैं सबको समझाता हूँ कि दो रीडिंग जरूर करो। फर्स्ट रीडिंग में सिर्फ उन प्रश्नों पर ध्यान देना है जो आते हैं, बहुत ईजिली टिक हो पा रहे हैं। दूसरी रीडिंग में उन प्रश्नों पर ध्यान दो जो लगता था कर सकते हैं पर थोड़ा टाइम मांग रहे हैं, तो बाद में टाइम दे लो, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि शुरुआत के सौ प्रश्नों में इतना उलझ जाओगे कि बाद के पचास प्रश्न देखने का समय नहीं मिल पाएगा। यह ज़रूरी है कि आप प्रश्न पत्र के अंदर अपनी परीक्षा में हर एक प्रश्न में नज़र ज़रूर डाल लें, ठीक है।
डी इसका आंसर हो गया। दसवां प्रश्न हमारा कह रहा है कि सोलह में जब औरंगजेब ने गोलकुंडा किले पर अधिकार किया था तो उस समय गोलकुंडा का शासक कौन था? Who was the ruler of Golconda when Aurangzeb seized the fort of Golconda in 1687? Simple है, चार शासक हैं, अबू हसन कुतुब शाह, सिकंदर आदिल शाह, अली आदिल शाह द्वितीय और शाइस्ता खान। स्थिति देख रहे हैं, फैक्ट वाला क्वेश्चन है। पर आक्रमण औरंगजेब ने किया, पराक्रमी था, ध्वस्त करके जाएगा। ऐसा कोई शासक हो सकता है जो अंतिम रहा हो, क्योंकि औरंगजेब मानने वालों में से नहीं था, बहुत कुटाई करता था, बहुत मारता था, लहू लुहान कर दिया करता था पूरे पूरे राज्य को, इतना ज़्यादा पराक्रमी था युद्ध के मामले में, कौशल था इसके पास में। इसलिए तो कहते हैं कि अंतिम महत्वपूर्ण शासक जो था वह यही था, मुगल शासक लोग। ठीक है, तो देखिए सही आंसर जो है इसका वह अबुल हसन कुतुब शाह है। यह अंतिम था, इसने युद्ध लड़ा था, यह हार गया था, उस दौरान फिर गोलकुंडा पे कब्जा कर लिया गया था। ठीक है, चीज़ें आप लोग के सामने, ए इसका सही आंसर। ग्यारहवां प्रश्न हमारा कह रहा है कि बताइए सही है दोनों या एक सही है, जैसा आपको ठीक लगे, दोनों ही गलत है तो ये बता सकते हैं आप। पहले में कह रहे हैं कि अकबर ने लड़कों और लड़कियों के विवाह की आयु निर्धारित करने का प्रयास किया था। Akbar tried to fix the age of marriage for boys and girls. अब ये ऐसी ऐसी बातें पूछ रहे हैं ना कि मतलब हम लोग इस पर बहुत ध्यान नहीं देते। हम देखते हैं इनके कार्य क्या रहे, इनके युद्ध क्या रहे, इनकी नीतियाँ क्या थी। अब उस दौरान देखना पड़ेगा कि ऐसा कुछ किया था या नहीं किया था। Akbar try to fix the age of marriage for the boys and girls. दूसरा मैं कह रहा है कि अकबर ने लड़कियों को अभिभावकों के दबाव से अलग स्वयं की इच्छा से विवाह करने की स्वतंत्रता दी थी। Akbar gave freedom to girls to marry at their own will and not under parental pressure. अब दोनों स्थितियां इतनी पुरानी कि समय की हम लोग बात कर रहे हैं और उस दौरान कह रहे हो कि बच्चों की एज भी निर्धारित करोगे शादी की और लड़कियों को कहोगे कि पिता के माता पिता के दबाव से बच करके आप अपनी इच्छा से भी शादी कीजिए। क्या लगता है पॉसिबल है? बहुत सारे लोगों ने गलत आंसर मारा था इसको, क्योंकि सिचुएशन मैच नहीं कर रही ना, मध्यकालीन इतिहास की बात कर रहे हो, इतनी फ्रीडम दे दे रहे हो और इस प्रकार की चीज़ सोच रहे हो। हम देखते हैं कि आधुनिक काल में हुआ, आंदोलन हुए, विवाद हुए, सब चीज़ें हुई, पर मध्यकालीन इतिहास में इस प्रकार की स्थिति अज्यूम कर सकते हैं? नहीं कर सकते। लेकिन आंसर यही है इसका, दोनों ही सही है इसमें, ए भी सही, फर्स्ट भी सही है और सेकंड भी सही है। अकबर ने निर्धारित करने का प्रयास किया था, पहली बार यहीं पे ही हुआ था एज निर्धारित करने का प्रयास, और इसने कहा था लड़कियों को कि ठीक है अपनी इच्छा भी जाहिर करो, ऐसा नहीं कि घर वालों ने जहाँ शादी करने की तय की है, जहाँ बातचीत की है वहीं पे ही कर लो। इन्होंने स्वतंत्रता देना शुरू कर दिया था यहाँ से, तो सी आंसर हो जाएगा इस प्रकार से हमारे लिए। ठीक है, वहीं हम लोग जब आगे बढ़ते हैं तो पता लग रहा है कि बारहवें में फिर कह रहा है कि सूची मिलाइए। अब सूची कैसे मिलानी है यह भी समझना है। पहला है दीवान ए तन, ठीक है। अब दीवान ए तन की स्थिति में हम लोग को क्या देखना है, सारी बातें राज्य की होनी है, पर ये क्या करेगा, कार्य कार्यालय संभालेगा, फरमानों को, घटनाओं को रिकॉर्ड करेगा, जागीर और वेतन को देखेगा, या फिर राज्य के आय व्यय का निरीक्षण करेगा। ठीक है, यदि पढ़ा होगा तो बहुत ईजिली आप लोग निकाल पाएंगे, ऐसी कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि हर जगह हम देखते हैं कि हर एक काल में अलग अलग पदाधिकारी हुए, उनके पास अलग अलग जिम्मेदारी हुई। लेकिन दीवान या तन वाला जो व्यक्ति था उसके पास जिम्मेदारी हुआ करती थी कि आप जागीर और वेतन को देखो, ये काम आपको करना है। इसी प्रकार से जो मुस्तफ़ा फरफी था, इसको जिम्मेदारी दी गई थी आय व्यय का निरीक्षण आपने ही करना है। मुशरिफ साहब जो थे इनको बोला गया था कार्यालय को संभालो, ठीक है। और ठीक उसी प्रकार वकिया नवीस जो था इसको बोलते थे प्रमुख घटनाओं और फरमानों को आपने सूचीबद्ध करना है। तो उस प्रकार से आंसर जो आ रहा है तीन चार एक दो आ रहा है हम लोग का। क्लियर है बात सारी की सारी। तो पद और उनके ऊपर उनको दिए गए दायित्व, यह चीज़ें भी ध्यान रखनी, हर काल में अलग अलग होता है, इस वजह से एग्जाम कंफ्यूज भी करता है और बहुत बार गलत भी हम लोग कर देते हैं, तो बचकर चलना है इस प्रकार से, ठीक है। तो हम लोग का आंसर क्या बन रहा था वहाँ पर, तीन चार एक और दो, यानी कि इस प्रकार से पता लग रहा है कि बी हम लोग का आंसर हो भी जाएगा, ठीक है। तो यही थी आज की कहानी। अभी कुछ प्रश्न और रह रहे हैं 2020 के प्रश्न पत्र से, उसको भी डिस्कस करेंगे, लेकिन सेशन पसंद आ रहा है तो बाकी साथियों तक शेयर ज़रूर करना है और साथ साथ वीडियो को लाइक के बिना नहीं जाना है। हम लोग अगली वीडियो में मुलाकात करेंगे कुछ नई बातों के साथ, तब तक के लिए विदा दीजिए। Thank you so much.